हलो दोस्तों स्वागत है आपका मेरे चैनल माई फैमिली लॉट सेट में चैनल को सब्सक्राइब करें और जबब लोगों को सेयर करें मैं आपको सुनना जा रहा हूँ एक हाती और बकरी की कहानी एक जंगल में एक हाथी और एक बक्री रहते थे दोनों बहुत पक्के दोस्त थे दोनों साथ में मिलकर हर दिन खाने की तलास करते और साथ में ही खाते थे एक दिन दोनों खाने की तलास में अपने जंगल से बहुत दूर निकल गए वहां उन्हें एक तालाब दिखाई दिया उसी तालाब के किनारी एक बेर का पेड़ था बेर का पेड़ देखकर हाती और बकरी बहुत खुश हुए और दोनों बेर के पेड़ के पास गए फिर हाती ने अपनी सून से बेर के पेड़ को जोर से हिलाया और जमीन पर धेर सारे पके हुए बेर गिरने लगे बकरी जल्दी जल्दी किरे हुए बेरों को खटा करने लगी संयोग बस उसी पेड़ के पेड़ पर एक छिडिया का घोसला वी था जिसमें छिडिया का एक बच्चा सो रहा था और छिडिया जाने की खोच में कहीं गई हुई थी बेर का पेर जोर से और तालाब में गिर गया और डूबने लगा चिडिया के बच्चे को डूपता हुआ देखकर उसे बचाने के लिए बगरी तालाब में कूद गई लेकिन बगरी को तैना नहीं आता था इस बज़े से वी तालाब में डूबने लगी बकरी को डूपता हुआ देकर हादी वी तालाब में कूज गया और बकरी को और चड़िया के बच्चे को दोनों को हाथी ने बचा दिया इससे हमें ये सीख मिलती है कि हमें दूसरों की हेल्प करनी चाहिए है